दोस्तों very good morning to all of you. आज के इस शानदार वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो पहला प्रश्न बना है कि हाल ही में एक प्रोजेक्ट की शुरुआत करी गई है जिसका नाम है प्रोजेक्ट ई लक्ष्य वाहिनी की शुरुआत किस राज्य के द्वारा करी गई है? तो ये जो प्रोजेक्ट है जिसका नाम है ई लक्ष्य वाहिनी, इसको हाल ही में हरियाणा राज्य में शुरू किया गया है। तो ऑप्शन नंबर ए हरियाणा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब ये जो नया प्रोजेक्ट है ये किस चीज़ से रिलेटेड है? तो इसमें देखो लिख रहा है लक्ष्य, यानी कि किसी लक्ष्य की प्राप्ति के लिए ये मिशन चलाया जा रहा है। ये लक्ष्य क्या है यहाँ पर आपको बताता हूँ। देखिए ये आप देख सकते हैं ई लक्ष्य वाहिनी नाम से ये जो प्रोजेक्ट है इसमें क्या होगा कि हरियाणा के पांच जिलों को चुना गया है। पांच जिलों के लगभग टेन थाउजेंड से ज़्यादा जो स्टूडेंट्स हैं उनको इसका लाभ मिलेगा। उनको सौ से ज़्यादा प्रतियोगिता प्रतियोगी परीक्षाओं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए फ्री में तैयारी करवाई जाएगी। ठीक है, तो इसका मतलब हुआ ये जो ई लक्ष्य वाहिनी ये नाम से एक पोर्टल है, इसमें हरियाणा सरकार पाँच जिलों के दस हज़ार से ज़्यादा विद्यार्थियों को सौ से ज़्यादा कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी करवाएगी। अब ये पांच ज़िले कौन से हैं? अगर आप हरियाणा का एग्ज़ाम देंगे तभी आपसे ये पूछा जाएगा। तो पांच ज़िले हैं झज्जर, जींद, कैथल, अंबाला और यमुनानगर। तो ये पांच ऐसे ज़िले हैं जहां पर ये सब कुछ किया जा रहा है। तो सारी चीज़ों को यहाँ पर लिख दिया है। एग्ज़ाम में ये भी पूछा जा सकता है कि कितने विद्यार्थियों को फ़ायदा मिलेगा, तो टेन थाउजेंड विद्यार्थियों को इससे फ़ायदा मिलेगा। अगला प्रश्न है कि academic ranking of world universities 2020, इस रैंकिंग को हाल ही में किसके द्वारा जारी किया गया है? तो हाल ही में ये जो रैंकिंग है इसको शांघाई रैंकिंग कंसल्टेंसी के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो academic ranking of world universities 2020 को हाल ही में शांघाई शांघाई रैंकिंग कंसल्टेंसी के द्वारा इसको जारी किया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब ये जो रैंकिंग है यानी कि ए आर डब्ल्यू यू दो हज़ार बीस academic ranking of world universities 2020, इस रैंकिंग इंडेक्स के अनुसार भारत में सर्वश्रेष्ठ उच्च शिक्षा संस्थान कौन सा है? तो आंसर हो जाएगा कि ऑप्शन नंबर बी यानी कि आई I S U Bangalore जो है ये भारत में सबसे अच्छा इंस्टीट्यूट है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो भारत का सबसे अच्छा इंस्टीट्यूट इस रैंकिंग अनुसार आई I S C Bangalore है। साथ ही साथ में अगर ये पूछा जाए कि सबसे अच्छी यूनिवर्सिटी कौन सी है, तो कैलकाटा यूनिवर्सिटी जो है ये सबसे अच्छी यूनिवर्सिटी है। अगर हम लोग ग्लोबल लेवल पर बात करें तो ग्लोब तो दोस्तों ग्लोबल लेवल पर सबसे पहले स्थान पर आता है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का नाम, जो कि अमेरिका से है, और दूसरे स्थान पर आता है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी को, जो कि यूएसए से है, और यूके की एक यूनिवर्सिटी है यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज, वो तीसरे स्थान पर है। आईआईएससी बेंगलोर हालांकि इंडिया की सबसे अच्छी इंस्टीट्यूट में है, लेकिन अगर हम लोग इसकी ग्लोबल रैंकिंग देखें तो 500 से 600 के बीच में इसका रैंक आता है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में समाचारों में देखा गया भारत में ज्ञानवापी मस्जिद कहाँ पर स्थित है? तो ये जो ज्ञानवापी मस्जिद है जो इस समय न्यूज़ में चल रही है, ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। यूपी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में ये जो मस्जिद है इसको लेकर विवाद ये बना है कि काशी विश्वनाथ मंदिर के पीछे में ये जो मस्जिद बनी है, तो ऐसा मानना है कि पहले यहाँ पर एक मंदिर हुआ करता था, बाद में इसको चेंज करके मस्जिद बनाया गया है। इस वजह से आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की एक टीम है जो इस चीज़ का अध्ययन करेगी। तो इस वजह से ये जो है आ, मैटर बहुत ज़्यादा न्यूज़ में चल रहा है। ये जो ज्ञानवापी मस्जिद है ये कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में स्थित है। अगला प्रश्न चल बनेगा कि हाल ही में चर्चा में चल रहा जो अफ्रीकी स्वाइन फीवर है वो कैसे फैलता है?
बच्चों का खेलने वाला।
तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जानवरों से जानवरों में। अफ्रीकी स्वाइन फ्लू इस समय न्यूज़ में चल रहा है क्योंकि इंडिया में अभी हाल ही में कुछ केसेस निकलकर सामने आए हैं, इस वजह से आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अफ्रीकी स्वाइन स्वाइन फीवर, इसका अफ्रीकी स्वाइन फीवर जानवरों से जानवरों में फैलता है। तो इसका एक फ़ोटो भी देख सकते हैं, अफ्रीकी स्वाइन फीवर, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एक पिग सुअर जिसमें ये बीमारी फैलती है। अब इसमें देखेंगे, इसमें सबसे ज़्यादा जो है वो संक्रमित पाए गए हैं घरेलू और जो जंगली सुअर होते हैं वो इसमें वो ज़्यादा प्रभावित होते हैं। और ऐसे संक्रमित सुअरों को एक तीव्र प्रकार का रक्तचाप रक्तस्रावी बुखार आता है जिसके बाद में उनकी मृत्यु हो जाती है। इंसानों के लिए, मनुष्यों के लिए इसका खतरा नहीं है क्योंकि ये जानवरों से इंसानों में फैलने वाला वायरस नहीं है। साथ ही साथ में अभी इस समय न्यूज़ में क्यों चल रहा है? क्योंकि हाल ही में मिजोरम के लुंगजेई ज़िले में लुंगजेई ज़िले में संदिग्ध अफ्रीकी स्वाइन फीवर की वजह से दो सौ छिहत्तर टू सेवेंटी सिक्स सुअरों की मौत हो गई है। अगला प्रश्न बनेगा कि जलवायु परिवर्तन पर तीसवीं बेसिक देशों की मंत्री स्तरीय बैठक को किस देश की अध्यक्षता में आयोजित किया गया है? तो ये जो तीसवीं basic ministerial meeting on climate change है, इसको हाल ही में भारत, ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा, भारत की अध्यक्षता में इस मीटिंग को आयोजित किया गया है। ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं भारत की अध्यक्षता में इस मीटिंग को हाल ही में आयोजित किया गया है, जिसमें कि यहाँ पर आपको इसका फोटो दिख रहा होगा। अब ये जो बेसिक नाम से ऑर्गेनाइजेशन है, इसमें कौन-कौन से देश हैं? इसमें ब्राज़ील है, साउथ अफ्रीका है, इंडिया है और चाइना देश इसमें शामिल हैं। इसमें बेसिक नाम का ये जो संगठन है इसको वर्ष 2009 में स्थापित किया जाएगा। अगला प्रश्न बनेगा, नेशनल सेफ मदरहुड डे, राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस प्रति वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो national safe motherhood every year eleventh of April को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं 11 अप्रैल को नेशनल सेफ मदरहुड डे जो है मनाया जाता है, जिसमें कि आप एक फ़ोटो भी देख सकते हैं। ये जो दिवस है ये कस्तूरबा गांधी जी की जयंती को भी दर्शाता है। हाल ही में हैंड इन हैंड नाम से एक पहल है, इसको किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो इसको food and agriculture organisation F A O के द्वारा हैंड इन हैंड नाम से इस पहल को शुरू किया गया है। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। इस पहल का उद्देश्य है गरीबी को कम करना, कुपोषण को समाप्त करना। इसके दो उद्देश्य हैं, हैंड इन हैंड यानी कि हाथों में हाथ, किस वजह से? गरीबी को समाप्त करना और कुपोषण का अंत करना। इन दो लक्ष्यों के साथ में हैंड इन इन हैंड नाम से ये जो कैंपेन है इसको हाल ही में एफ ए ओ के द्वारा शुरू किया गया है। अगला प्रश्न बनेगा कि विश्व पार्किंसंस दिवस, वर्ल्ड पार्किंसंस डे प्रति वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो every year eleventh of April को, हर साल ग्यारह, हर साल ग्यारह अप्रैल को वर्ल्ड पार्किंसंस डे मनाया जाता है।
धीरे बोलूं।
ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका एक फोटो भी देख सकते हैं, वर्ल्ड पार्किंसंस डे जो कि हर साल 11 अप्रैल को मनाया जाता है। ये जो पार्किंसंस डिजीज़ है ये एक तंत्रिका से जुड़ा हुआ रोग है, तो ये पॉइंट एग्जाम में पूछा जाता है। ये एक ऐसा मानसिक रोग है, इससे पीड़ित व्यक्ति जो है वो मानसिक रोगी हो जाता है। इसके चलते उसको अचानक से बिना सर्दी के ही कपकपी लगती है, कठोर शरीर उसका कठोर हो जाता है, चलने में उसको परेशानी होती है और संतुलन और तालमेल में दिक्कत, ये सब मानसिक रोग हैं जो कि पार्किंसंस डिजीज़ नाम के इस बीमारी से हो जाता है। आगे चलते हैं दोस्तों, आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको दिख रहा देना है, स्क्रीन पर आपको दिख रहा है, आपको इसका आंसर देना है।
थोड़ी देर बाद आएंगे। थोड़ी देर बाद।